हमने अक्सर एक बात सुनी है कि जो महिलाओं का दिल होता है, महिलाओं का जो विर्दय होता है, वो बड़ा नाजुक होता है अगर कोई घटना दूर घटना भी हो जाती है तो पूरसों की मुकाबले उस घटना की वज़ा से उस हाथसे की वज़ा से महिलाएं जो होती है जादा रोती है यानि महिलाएं जो होती है जादा सेंस्टिव होती है घर की ओरतों को इसलिए कई ऐसी चीजों से दूर रखा जाता है कि जो इनका दिल है वो बड़ा नाजुक है इनको इस बात से ठेज पहुंच सकती है इस घटना का इनके उपर प्रभाव पड़ सकता है अगर कोई ऐसा वाक्या होता यह इसी तस्विरे होती है मरने के बाद अगर घर में किसी की मौत हो जाती है तो महिलाओं की इसलिए समसान घाट नहीं जाने दीा जाता क्योंकर महिलाओं का जो हिर्दह होता है बड़ा नाजुक माना जाता है कि अगर वो जलाने या फिर दफ्राने का काम देखेंगी अपने सामने तो ये चीजें ये सद्मा साइद महिलाएं बरदास न कर पाएं लेकिन इन सबसे उलट अगर मैं आपसे कहूँ कि क्या कोई महिला ऐसी भी हो सकती है जो किसी बच्चे का खून पिये यानि वो महिला जो होगी वो बच्चों का खून पिने वाली हो यानि एक तरह से वेंपायर हो तो साइद इस चीज पे आपको यकीन ना हो और आपको लगे कि जो सामने वाला बता रहा, जो सामने वाला बोल रहा है, वो गलत बोल रहा है लेकिन आज की जो कहानी है, आज की जो घटना है, ये सुनने के बाद, महिलाओं के बारे में जो आपकी ये धाड़ना है, ये कही न कही प्रभावित जिरूर होगी तो आधाब नमशकार जैहिंद बंदे मात्रम मय आपका अपना थाकुर प्रकर सिंफ आज मैं जिस कहानी के साथ, आज मैं जिस सची घटना के साथ हाजिर हुआ। ये कहानी, ये घटना, कोई साथ समुदर पार किसी दूसरे देश की नहीं है। कोई ऐसी जगह की नहीं, कोई ऐसी समुदाई की नहीं ना ही किसी कबीले से, ना ही किसी ऐसे मांसिक्ता वाले एक समू से बिलॉंग करें कि जहां पी यह चीज आप positive way मिले सकते हैं कि हो सकता है वहाँ सिछा का भाव हो या फिर ऐसी चीजों का भाव हो आज की जो कहानी है, यह हम ही आप में के बीच रहने वाले एक आम नागरी, एक आम महिला की है जो समय बीतने के बाद अपने घर के कुछ लोगों की खून की प्यासी हो जाती है और यह जो मुहावरा, यह जो कहावत है खून की प्यासी ये मुहावरा ये कहावत साइद इसी महिला के लिए बनी थी इसी महिला के उपर फिट बैठ थी चुकि ये महिला बच्चो का खून पिने वाली महिला थी तो अब सीधा चलते हैं आज की इस कहाने के उपर लेकिन कहानी सुरू कर उससे पहले आप से एक छोटा सा निवेदा कि अगर आप मारे चैनल पर नए हैं हमारे वीडियो पर नए हैं तो वीडियो के लाइक कर लीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा चुकि जब आप एक Like करते हैं, जब आप एक Comment करते हैं, जब आप Subscribe करते हैं, तो आप अपने तरीके से, अपने तरफ से, एक Glass Glucose मुझे देते हैं, कल की मेहनत के लिए, कलर अच्छे अच्छे वीडियो लाने के लिए, नहीं नहीं कहानी आपके सामने लाने के लिए, और दूसरे से भी बात चीट किजिए इससे हमारे देश में. जो भी लोग देख रहे हैं दूसरे को जानेंगे, दूसरे से जुडेंगे. एक तरह से एकता की इन सारी चीजों की भावना भी बढ़ेगे. तो आप live देखिए, comment कीजिए और live chat में एक दूसरे से बात कीजिए इससे एक तरह से हमारी family भी strong होगी एक दूसरे को लोग जाने तो अब सीधा चलते हैं आज की इस कहानी के उपर आज की कहानी इसी साल, साल 2022 में 22 अगस्ट यो दिन था ये तारिक थी यूपी का एक जिला अम्रोहा, अम्रोहा में एक थाना लगता है आदमपूर वहां के गाउं में एक परिवार कई सालों से खुसी खुसी रह रहा था घर में छोटे छोटे बच्चे थे, बच्चों की गिलकारिया गूज रही थी दो भाई थे, दोनों भाईयों की पत्नी थी, बड़े भाई के तीन बेटे थे और छोटे भाई की, साधी कुछ साल पहले हुई थी, हाला कि उसका कोई बच्चा अभी वजूद में नहीं आया था ओवराल जो पूरा परिवार था, बहुत खुसी खुसी रह रहा था, घर में किलकारियों की गूज थी, बच्चों को लोग खिलाते थे, पिलाते थे, सारी सीज़े चल रही थी लेकिन 22 अगस्ट आने वाले एक बात, जब 22 अगस्ट की तारीक आती है, तिस तारीक को, इस घर का जो सबसे छोटा बेटा था, यस, लगबख दो साल का, वो अचानक से गायव हो जाता है अच्छा जबी बच्चा गायव होता है, तो उस समय बच्चे की जो मा थी, वो जानुरों के लिए चारा लेने गई थी और बच्चे का जो पिता था, रमेश, वो लगबख अपने गाउं से 20 किलोमेटर दूर, एक जगा है हसनपुर, वहाँ से कुछ खरिदारी करने गया था अब मा बाप अपने बच्चे को, दो साल का बच्चा है मा थोड़ी दूर पे गई थी, तो चार पाई पे लिटा के चली जाती है, चोकि घर में और सारी सदस थे, और सारी लोग थे, तो उसे कुछ अजीब नहीं लगता, और वो चली जाती है, लिकिन जब मा लोटके आती अब मा को लगता है कि साइद जो बच्चे की चाची है, चाची अब बच्चे को लेके साइद तेल मालिस कर रही है, फिर खिला रही है, तो मा भाग के चाची के पास जाती है, अपनी देवरानी के पास जाती है, और उससे कहती है कि क्या तुमने यस को कहें देखा है, यस क नहीं देखा, यहीं कहीं होगा, अब देखिए बाहर देखिये, साइथ दूसरा बड़ा वाला जो बेटा है, वो लिया हो, अब ये दोनों उस बच्चे को खोजने निकलते हैं आसपास के पडोसियों से पूछ ताज करते हैं अब जो पडोसियों से पूछ ताज करते हैं तो पडोसियों से भी कोई च्यानकारी नहीं मिलती सुरू में उन्हें लगता है कि हो सकता है कोई पडोसी आया हो कोई बगल की महिला आई हो बच्चे को रोता देखी हो ठाली हो खिलाने लगी हो और कहीं घुमाने लेके गई हो इस वज़ा से आधे गंटे तक दो गंटे तक वो नार्मली अगल बगल अपने पड़ोस में पूछताज करते हैं लेकिन जब उन्हें पूरे पड़ोस में पू अगर आप लोग कहीं देखे हो तो प्लीज बताईए मेरी मदद कीजिए अब गाउं के जो पूरुस्त है इस बात को बड़ी सीरियस लेते हैं चुकि गाउं में इन सब मामलों में बड़ी एक्ता होते हैं अगर किसी के घर में कुछ हो जाए तो सारे गाउं के लोग उस मा कोजने के लिए आसपास की इलाकों में आसपास की जगों पर भटकने लगते हैं लेकिन घंटे बीच जाते हैं उस महिला के बाकी गाउंवालों के हाथ में कोई भी चीज हाथ नहीं आती न उस बच्चे का कुछ पता चलता है अब इधर जुमा थी उसका रोघो के बुरा ह अब वो थक हार के अपने पती जिसका नाम रमेश था जो हसन पुर गया था समाल लाने रमेश को फोन करते हैं और कहती है कि जो हमारा बच्चा है हमारा जो बाबू है वो गायब हो गया वो इतना सुनने के बाद रमेश के तो एक तरह से होस्ट खाने आ जाते हैं उसे लगता है यह क्या बोल लाई है उस समझाता है कहता है कि देखो कोई लिया होगा आसपास होगा तो महिला कह दिये कि नहीं मैंने सारी चीज़े करके देख लिए हमारा जो बच्चा है उसका कुछ पता नहीं चल ला अब रमेश को भीवी यह बात समझ में आ जाती है और रमेश भाग के जो वहां का थाना था आदमपोर वहां जाके रिपोर्ट लिखा देता है और वहांके जो यह सक्चो थे रमप्राखास सर्माउं से कहता है कि साव मेरा जो बच्चा है ओ आज लगवग दो-तीन घंटे से गाया वे उर बच्चा तो लगवग दो साल का है खीक से चल भी नहीं सकता तो खु़ोग से कहीं गया भी न किसी ने उसे चुरा लिया अब इस सच्चों wander जो बच्चा च्चोरी की बाष सुनते हैं और इस समय आपको भी पता है कि इस सज़ बच्चा चूरी और फिसारी चीजें बड़ी तेजी से चल रही हमारे देश में तो इस सच्चों चारब जो इस सच्चों सहाब थे इस मामले को बड़ी गंभीरता से लेते हैं और गंभीरता से लेने के बाद गाउं में आते हैं, अपने तरीके से छान बीन करते हैं अपने तरीके से पूस्ताच करते हैं और इधर देखते हैं, चेक करते हैं लेकिन कहीं से कोई सुरा, कोई सबोत नहीं मिलता ना ही किसी में इस बच्चे को ले जाते देखा ना कोई ऐसी चीज हुई अब ये सारी चीज़े चलती रहते हैं तब ये सच्चो साहब जो थे वो नोटिस करते हैं कि जो बच्चे की चाची है अब इस घटना में भी दो-तीन दिन बीद गए थे इस हाथशे से बहुत ज़्यादा परिशान नहीं है जैसे इस मामले से उसे बहुत ज़्यादा फरक न पढ़ रहा हूँ अब पुलिस वालों की जो निगाह होती वो बड़ी पार्खी होती जब ये चीज पुलिस वाले देखते हैं कि ये बच्चे की जो चाची है उसे फरक नहीं पढ़ रहा है तो पुलिस वालों को लगता है कि हो ना हो इस चाची ने जरूर कुछ ऐसा काम किया या फिर इसको जरूर कुछ पता है या फिर नहीं भी पता तो अगर इसको नहीं फड़क पड़ा तो साइद एक बार इससे पूस्ताच करनी चाहिए अब पुलिस वाले उसकी चाची को थाने बुलाते हैं और बुला के उसका पती था कैलास और चाची प्रेमोती प्रेमोती और कैलास को बुलाते हैं थाने और बुला के पूश ताज करने लगते हैं अब जब प्रेमोती से पुलिस वाले कहते हैं कि क्या इस बच्ची की गुमसुदगी के बारे में तुम्हें कुछ पता है तो जो प्रेमोती थी वो गुसे में आके पुलिस वालों पे भड़क जाती और कहती है कि साहब एक तो हमारा भतीजाग आयव है और अब हमारी उपर इलचाम लगा रहे हैं अब जब यह गुसा यह जो आकरूस दिखाती है तो पुलिस वालों को भी एक बाल लगता है कि साहद हमसे कोई गलती हो गई है लेकिन फिर पुलिस वालों को उसकी बातों में उसके बोलने के तरीके में बोलने के अंदाज में घबड़ाट को दिखाई दे रही थी थोड़ी सी घबड़ाट साब चलक रही थी पुलिस वाले इस चीज़ को जब नोटिस करते हैं तो नहीं लगता है कि महिला को छोड़ो जिसका पती है कैलास उससे पूछताज की जाए अब पुलिस कैलास से पूछताज करती है तो बिना किसी जोर दिवर्दस्ती की कैलास जो है वो सारी कहानी बता देता है इंसानियात रिष्टे नाते अपना पराई ये सारी चीजों को आज सर्मसार कर देगा ये कहानी सुनने के बाद आप रिष्टो नातो इंसारी चीजों पर हरोसा नहीं कर पाएंगे कैलास बताता है कि उसकी प्रेमोती की जो साधी है दो से तीन साल पहले हुई थी तीन भी कहना गलत वोकर लगो पांस साल पहले हुई थी अब साधी होती है साधी के एक साल बाद इनको इक बच्चा होता है बच्चे का नामकरण होता है बच्चे के बारे में घरवाले पूरी खुसी मनाते हैं आसपास सोहर किर्तन ये सारी चीजे होती है लेकिन बच्चा जैसे दस दिन होता है दस दिन का बच्चे की मौत हो जाती है अब घरवालों की उपर एक तरह से दुखों का पहार टूट जाता है ये क्या होगा घरवाले सारे लोग मिलके इन दोनों को ढांडस बदाते हैं और कहते हैं कि कोई बात नहीं इस वर चाहें कि दुबारा बच्चा होगा और लोग की बास सही भी होती है कुछ दिनों बाद लगए एक दूसाल बाद एक दूसरा बच्चा होता है अब घरवालों में फिर से एक खुशी का महौल एक उम्मीद की किरण जगती है कि चलो एक बच्चा जो गया हो गया हो साइद अपना नहीं था उपर वाला गर कुछ करता है तो उसके पीछे कोई कारण होता है चलो दूसरा बच्चा हो गया है अब घर में कोई कमी नहीं है सारे लोग खुशी कुशी रहेंगे लेकिन ये बच्चा भी जैसे एक देड़ महिने का होता है इस बच्चे की भी मौत हो जाती है अब जब ये घर्टना होती है तो जो प्रेमोती थी और कैलास थी अब बिचलित हो जाते है उन्हें लगता है कि ये क्या हो गया अब इतना होने के बाद अब हमारे दो-दो बच्चे मर गए इसका मतलब कोई गलत तो नहीं है क्या हो गया किस्का स्राब नहीं लगा कोई भूत प्रित तो नहीं तो डौक्टर से भी लाज कराते है मंदिरों में भी जाते है मनत मागते है सारी चीजें करते है तब जो प्रेमोती थी उसका कोई माईका था वहाँ से कोई सुझाओ देता है कि एक तांत्रिक है यहां से लगवग 20 किलो मेटर दूर एक तांत्रिक है हसन कूट में वो जो तांत्रिक है वो बड़ा सिद्ध तांत्रिक है उसको एक बार दिखा लो साइद कुछ फायदा मिल जाए कुछ हाराम हो जाए और वो कुछ पूजा पाट कर देगा तो ठीक हो जाएगा अब मरता क्या ना करता यह दोनों भाग के उस तांत्रिक के पास जाते है तांत्रिक का नाम था नसीम अली नसीम अली इनको देखता है और देखके कहता है कि तुम्हारे जो बच्चे मर रहे हैं इसलिए मर रहे हैं जोकि तुम्हारे उपर एक जिन्न का साया है और इस साय को हटाना पड़ेगा तुमको सुद्ध करना पड़ेगा अब यह दोनों बड़ी स्रद्धा से कहते हैं का अच्छा महराज इसके लिए क्या करना होगा क्या रास्ता है कौन सी पूजा करनी होगी तो फिर यह बताता है तांतरी नसीम अली कहता है कि आमोस्या की रात को तुमें बकरे का इंतिजाम करके आओ तब मैं बताऊंगा अब यह दोनों मान जाते हैं एक बकरा लेके आमोस्या की रात को और ये फला फला समागरहिज को भे ले के आना अब ये दोनों ये सारी चीज़ इंतजाम करते हैं और उसके बतायोगे ठचाने पे राठ को लगों 12 बजे पहुंछते हैं आ मौसर्य की रात को अब तांत्रिक कहता है इस बकरे की बली दो और इसके खून से बिना कपड़ों के तुम नहाओ और नहाने के बाद गंगा में जाके असनान करो उसके बाद तुमारे पर जिन का साया हो अठ जाएगा और जो तुमारे बच्चा भी पेट में है, तुमारे कोक में जो भी बच्चा है इसका जो स्वास्त होगा ये उत्तम होगा इसे कोई दिक्कत नहीं होगी ये बच्चा जो होगा लवक साउसाज जीएगा अब ये सारी चीज़ें जब कहता है उत्तांत्रिक तो जो कैलास था ये सारी चीज़ें खिलाब जाता है कहता है कि नहीं यह सब हम नहीं करेंगे किसी चीज के बली नहीं दे पाएंगे लेकिन जो प्रेमोती थी वो जिद पे अड़ जाती है कि नहीं मुझे बच्चा चाहिए मुझे बच्चा चाहिए अब प्रेमोती जिद करती है और कैलास भी मजबूरी में उस बकरे की बली दे और जो प्रेमोटी है वह उस बकरे के खून से बीना कपड़ों के नहाती और नहाने के बाद जो सारी क्रियाय थी तांत्रिकी वो करती है और करने के बाद गंगा में जाती है और नहा के चली आती funktioniert अब तांतरिक के कहने के हिसाब से जिसाब से तांतरिक ने कहा कि अब बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए बच्चे का जो स्वास्त हो सही होना चाहिए लेकिन ये बच्चा जैसे 7-8 महिने का होता है ये पैदा हो जाता है और समय से पहले पैदा होने के वज़ा से बच्चा मारा हुआ पैदा होता है अब ये बात ये घटना जब होती है तो कौन कहेगी ये डॉक्टर के पास जाए चेक अप कराएं ये सारी चीज करें जो प्रेमोती है अब चुकि पती पहले ही इंसारी चीजों के खिलाप है कहलास इंसारी चीजों के खिलाप था तो जो प्रेमोती है अपने माईके से किसी को लिवा के उस तांत्रिक के पास फिर से जाती है और कहती है कि बाबा आपने तो बताया थे लेकिन मेरा जो बच्चा हो तो मरा हुआ पैदा हुआ अब तांत्रिप कुछ देर बिचार करता है और बिचार करने के बाद कहता है कि जो तुमने बकरे की बली दी थे वो तुमने फला फला गलती कर दी थे इस वज़ा से तुम्हारी ये जो बली है वो सुईकार नहीं हुई हमारे जो जिन है, हमारे जो ये सारी लोग है इन्होंने इस बकरे की बली को सुईकार नहीं किया इसलिए अब तुम्हें एक बच्चे की बली देनी हुगी अब कायदे से सोचिए एक आदमी, एक बच्ची का मडर करने के बारे हम बोल रहा है, वो भी बली के नाम थे अब जब ये चीज जो तांतरिक बोलता है, वो पाखंडी बोलता है तो जो प्रेम होती है, वो कहने लगती है कि ठीक है बाबा, हम बच्ची की बली देंगे अब ये कहने के बाद वहां से घर चलियाती है, इसका भाई या फिर जो भी उसके माईके से गए तो कहते हैं कि बच्ची का इंत्याम कहां से लिए अब प्रेम होती, बेचैन होके, चार तरफ बच्चे को खोजने लगती है और खोजने के बाद, आसपास की लाकों में देखती है, उसे जब कोई बच्चा नहीं मिलता और एक दिन ऐसी ये सारी चीज़ें जब वो सोच रही थी और लगभग 20 सगस्त का दिन था, इसी साल 2020 में ये सारी चीज़ें जब वो सोच रही थी तब ही उसके दिमाग में आता है कि बच्चा तो हमारे घर में भी है अब ये सारी चीज़ें जब उसके दिमाग में आता है उसके बाद वो तांतरी को फोन करते हैं और कहती है कि बाबा आप अपनी पूजा सुरू कीजिए और जब बताएंगे तो मैं आ जाओंगा आजाओंगी और बच्चे का इंतिजाम हो गया है अब बाबा ये बात सुनते हैं बाबा फिर डेट तारिक फिक्स करते हैं 22 तारिक की 22 तारिक की सुबा अब ये 22 तारिक को जब देखती है कि घर में कोई नहीं है, ति उस बच्चे को अपने ही भतीजे को, जिसको ये खुद साइध एक-दू सालों से तेल उप्टनी सारी चीज लगा रही होगी, खिला रही होगी, उसी बच्चे को उठा के अपने कमरे में लेके जाती है, गला घोटती है, गला घोट के मार देती ह करके कपड़े से लपेट के एक संदूप में अपने बकसे में रख देती है, अब इधर जब बच्चे की मा आती है, और तप्ची पुकार होती थी, ये भी उनके साथ मिल जाती है, और मिलने के बाद, पूरे दिन लबग रात तक खोजने का नाटक करती है, और नाटक करने चाची है, अपने ही भतीजे को तुकड़ों में काटने की बात कह रही है, उसे कहा जा रहा हो, वो भी मान रही है, उसके बाद ये इतनी जालिम महिला, उस बच्चे को तुकड़ों में काटती है, काटने के बाद लबग साथ तुकड़े करती है, और उसका पेट, उसका सी उनके अंगों को खोशती है इधर जहां जंगली जानवर थे उनके पास फेंक देती है और उन्हीं जंगली जानवर उसमें से एक कुट्टा उसी बच्चे का पैर लेके खुमता हुआ गाउं में आता है अब गाउंवाले जब उस बच्चे के पैर को देखते हैं तो मामला भ भी बताते हैं कि एक कुट्टा भी एक बच्चे का पैर लेके गया था तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी अब इस कहानी को खतम कर उससे पहले पुलिस जो थी तांत्रिक को और उस महिला को और कैलास को जेल भेज चुकी है और कह रही है कि जल्द से जल्द हम इनके फासी की म आमाली महिला बन गया थी और साइथ अगर ही बत्चा पैदा नंवा था इसका बच्चा भी दूबारा फिर साइथ को रिकद को जाए और बाहर है तो फिर साइथ किसी दूसरे बच्चे को ये से आइस पर table कर झारे पुसे पहले आपसे छोटा सबर Windows क terror क प्लीज वीडियो को लाइक कर लीजेगा, अगर कहानी पसंद आई हो तो इस यान को सब्सक्राइब कर लीजेगा, और अभी मैं बहुत नया हूँ, कई सारी मुझसे गलतिया होती होगी, फिर भी आपका जो प्यार है, इसके लिए कोई सब्दी नहीं, इतना आप मेरी गलतियों को भी झाल एं येगा, एंगर को झाल वीज वificant आपको पोग कोई सब्सक्राइब कर लीजबाने राईका सुझे होती हुझे होगी, अधर को टो सब्सक्राइब क्वाजा को एंगार को भी तो ये दोम सब्सक्त्राइब Cash doğru झालतियों को घें उनलतियों को जबतों होती हैं भी